Mobile display colour line problem. तो दोस्तों इस टाइम बहुत सारे एंड्रॉइड यूजर के साथ सेम यही कॉमन प्रॉब्लम आ रही है। उनके मोबाइल फोन की डिस्प्ले पर ऑटोमेटिक से कुछ इस टाइप से कलर Lining का इशू आ रहा है। जैसा कि आप यहां पर मेरे मोबाइल फोन की डिस्प्ले पर आपको दिख रही होगी कुछ व्हाइट कलर की Lining, कुछ ग्रीन पिंक कलर की Lining की प्रॉब्लम हो रही होगी। तो ऐसे में ना ही मेरा मोबाइल फोन कहीं नीचे गिरा है ना ही पानी में गिरा है, तो ऑटोमेटिक से मेरे मोबाइल फोन की डिस्प्ले पर कुछ इस टाइप से कलर Lining का इशू आ रहा है। तो ऐसे में मैं अपने मोबाइल फोन में किसी भी एप्लीकेशन को आपके सामने ओपन करूंगा। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर मैं प्ले स्टोर को ओपन करूंगा। प्ले स्टोर पर जाने के बाद किसी भी ऐप को यहाँ पर मैं सर्च मारूंगा तो कंटिन्यू आपको यहाँ पर डिस्प्ले पर Lining का इशू देखने को मिल रहा होगा। सेम आपको वही Lining का इशू देखने को मिल रहा होगा। तो जैसे ही यहाँ पर मैं प्ले स्टोर से बैक होने के बाद अब किसी दूसरी एप्लीकेशन को आपके सामने ओपन करूंगा, यूट्यूब को ओपन करूंगा, आपके सामने ये देखिए रिफ्रेश करूं तो कंटिन्यू आपको यहाँ पर मेरे यूट्यूब पर भी डिस्प्ले पर कलर Lining का इशू देखने को मिल रहा होगा। तो जैसे ही यहाँ पर मैं यूट्यूब से बैक होने के बाद, जैसा कि आप देख रहे हैं ये मैंने यूट्यूब से बैक होने के बाद अब किसी दूसरी एप्लीकेशन को फेसबुक को आपके सामने ओपन करूंगा। फेसबुक ओपन करने के बाद रिफ्रेश भी करूंगा तो कंटिन्यू आपको यहाँ पर डिस्प्ले पर Lining का इशू देखने को मिल रहा होगा। तो मैं आपको बता दूंगा, चाहे आपके पास किसी भी कंपनी का डिवाइस क्यों ना हो, Samsung, Realme, Oppo, Vivo, Tecno, Infinix, Motorola या वन प्लस का फोन क्यों ना हो, तो अगर आपके मोबाइल फोन की डिस्प्ले पर भी कुछ इस टाइप से कलर Lining का इशू आ रहा है तो आज की इस वीडियो में आपको तीन ऐसी सेटिंग बताने वाला हूं, जिन तीन सेटिंग्स को एनेबल करने पर मैं गारंटी के साथ, लाइव प्रूफ के साथ आज की इस वीडियो में आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करके बताने वाला हूं। तो तीनों सेटिंग आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो आइए फिर इस वीडियो में जानते हैं। तो जैसा कि आपने देखा, ठीक एक मिनट के अंदर अंदर मैंने अपने मोबाइल फोन में उन तीनों सेटिंग्स को एनेबल करके कलरफुल Lining की प्रॉब्लम को हमेशा हमेशा के लिए tata bye bye good bye कर दिया। अब यहां पर आपको मेरे मोबाइल फोन के डिस्प्ले पर कोई भी कलर Lining का इश्यू देखने को नहीं मिल रहा होगा। तो यहां पर आपके सामने अब किसी दूसरी एप्लीकेशन को ओपन करूं, यहां पर यूट्यूब को मैं वापस से ओपन करूंगा, आपके सामने रिफ्रेश कर रहा हूं तो कोई भी आपको Lining का इश्यू देखने को नहीं मिल रहा होगा। तो जैसे ही यहां पर मैं यूट्यूब से बैक होने के बाद अब किसी दूसरी एप्लीकेशन को आपके सामने ओपन करूंगा, फेसबुक को ओपन करूंगा, रिफ्रेश करूंगा तो कोई भी आपको यहां पर Lining का इश्यू देखने को नहीं मिल रहा होगा। तो अभी से वीडियोस को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि मोस्ट हेल्पफुल वीडियो आप सभी के लिए होने वाली है। तो यहां पर आपको अपने मोबाइल फोन में सबसे पहली सेटिंग करनी होगी, आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद सबसे पहले आपको सेटिंग्स को ओपन कर देना होगा। तो जैसे ही आप अपने मोबाइल फोन में सेटिंग्स को ओपन करेंगे तो सेटिंग का कुछ ऐसा इंटरफेस निकल के आ जाएगा। तो दोस्तों यहां पर आपके सामने बहुत सारे फीचर आएंगे, वाईफाई का, मोबाइल नेटवर्क का, ब्लूटूथ का, कनेक्शन शेयरिंग का, वॉलपेपर का, डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस का। तो यहां पर आपको नीचे एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा एप्स का। तो यहां पर मुझे एप्स का आइकन आ रहा है। हो सकता है आपके मोबाइल फोन में नीचे चल के कहीं पर तीन ऑप्शन देखने को मिलेंगे, मैनेजमेंट ऐप, ऐप इन्फो, ये ऐप लिस्ट का आइकन। इन तीन ऑप्शन में से कोई एक ऑप्शन भी आपको दिखेगा, मैनेजमेंट ऐप, ऐप इन्फो, ये ऐप लिस्ट का आइकन देखने को मिल रहा होगा। तो कहने का मतलब है आपको अपने मोबाइल फोन की सेटिंग्स में सारी की सारी एप्लीकेशंस को निकाल के लाना है। तो जैसे ही आप अपने मोबाइल फोन की सेटिंग्स में सारी की सारी एप्लीकेशंस को निकालेंगे तो आपके मोबाइल फोन की इंस्टॉल्ड एप्लीकेशन कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आपको अब जैसी एप्लीकेशन निकालेंगे, अब आपको राइट साइड पर टॉप कॉर्नर पर थ्री डॉट्स या टू डॉट्स देखने होंगे, तो आपको इन डॉट्स पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप डॉट्स पर क्लिक करेंगे तो आपको शो सिस्टम या शो ऑल एप्स का आइकन पर क्लिक करना है, इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। तो जैसे ही आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल फोन के installed application with installed software आपको यहां पर देखने को मिलेंगे। तो आपको स्क्रॉल करना है। तो जैसे ही आप यहां पर स्क्रॉल करेंगे, अब यहां पर आपको नीचे आना है। तो जैसे ही आप यहां पर नीचे आएंगे तो यहां पर आपको अपने मोबाइल फोन में सेटिंग नाम के ऑप्शन को ढूंढ के निकालना है। जैसे कि आप देख रहे हैं सिक्योरिटी सेंटर के नीचे आ गया सेटिंग, तो आपको सेटिंग्स के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप सेटिंग्स के आइकन पर क्लिक करेंगे तो सेटिंग का कुछ ऐसा इंटरफेस निकल के आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको दिख रहे होंगे नीचे तीन चार option, permission, data usage, storage usage. तो आपको स्टोरेज यूजेज के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो अगेन आपको बॉटम में ऐसा इंटरफेस आएगा। तो आपको नीचे रेड कलर में क्लियर कैच के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप क्लियर कैच के आइकन पर क्लिक करेंगे तो एक स्टेप बैक करना है। तो जैसे ही एक स्टेप बैक आएंगे तो आपको टॉप कॉर्नर पर सेंटर में फोर स्टॉप के आइकन पर क्लिक करने के बाद अगेन आपको बॉटम में फोर स्टॉप करना है। तो आप बैक मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आ जाएंगे। तो ये आ गई सेटिंग नंबर फर्स्ट। अब आपको अपने मोबाइल फोन में दूसरी इंपॉर्टेंट सेटिंग करनी है, तो ध्यान से देखना, मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग है। आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद अगेन दोबारा से सेटिंग्स को ओपन करना है। तो जैसे ही आप सेटिंग्स को ओपन करेंगे तो सेटिंग का दोबारा से कुछ सेम वैसा ही इंटरफेस निकल के आएगा। अब यहाँ पर आपको सेटिंग के टॉप कॉर्नर पर सर्च बार में डायरेक्ट सर्च क्या करना होगा, आर ई एस ई टी, आपको रीसेट लिख के सर्च कर देना होगा। तो ध्यान रहे यहाँ पर आपने अपने फोन को रीसेट नहीं मारना है। तो जैसे ही आप रीसेट लिख के सर्च करेंगे तो आपके सामने पांच छह ऑप्शन आएंगे। तो आपको पहला भी नहीं, दूसरा भी नहीं, तीसरा ऑप्शन आ रहा होगा रीसेट ऑल सेटिंग। यहाँ पर आपको आ रहा होगा रीसेट ऑल सेटिंग। तो हो सकता है आपके मोबाइल फोन में रीसेट सेटिंग आ रहा हो, तो reset setting, reset all setting एक ही चीज है, आपको बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है। आपको तीसरे ऑप्शन रीसेट सेटिंग पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे अगेन आपके सामने तीन ऑप्शन निकल के आएंगे। तो आपको पहला भी नहीं, दूसरा ऑप्शन रीसेट सेटिंग पर क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे जो भी आपने अपने मोबाइल फोन में सिक्योरिटी पैटर्न या पिन रखा वो सिक्योरिटी पैटर्न या पिन को लगा देना है। तो जैसे ही आप लगा देंगे अगेन आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। तो आपको बॉटम में रेड कलर में रीसेट सेटिंग पर क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे अगेन आपको नीचे रेड कलर में रीसेट सेटिंग पर क्लिक करना है कि आपके मोबाइल फोन की सेटिंग रीसेट हो रही है। बाकी आपके मोबाइल फोन में कोई भी डेटा डिलीट होगा, आपको बता रहा है system setting have been reset. तो जैसे ही आपकी सिस्टम सेटिंग रीसेट हो जाएगी तो आपको यहाँ से बैक आ जाना है मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर। अभी आपके मोबाइल फोन की डिस्प्ले पर कलर लाइनिंग का इशू रिमूव नहीं होगा। अब मैं आपको बताऊंगा लास्ट एंड फाइनल सेटिंग, सबसे इंपॉर्टेंट सेटिंग करनी है, जिस सेटिंग्स को एनेबल करते ही तुरंत आपके मोबाइल फोन की डिस्प्ले पर कलर लाइनिंग का इशू हमेशा हमेशा के लिए सॉल्व होने वाला है। अब आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद लास्ट पर आपको अपने मोबाइल फोन को जो भी आना वाला बटन इसको लॉन्ग प्रेस करना है। तो जैसे ही आप लॉन्ग प्रेस करेंगे तो आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे, पावर ऑफ का, रिस्टार्ट का। दोस्तों यहाँ पर मुझे रिस्टार्ट का आइकन आ रहा है, हो सकता है आपके मोबाइल फोन में रिबूट का आइकन आए। तो रिस्टार्ट और रिबूट जो एक ही चीज है, लास्ट सेटिंग आपको यही करनी है, आपको अपने मोबाइल फोन को लास्ट पर एटलीस्ट एक बार रिस्टार्ट या रिबूट मार देना है। तो रिस्टार्ट या रिबूट मारने से आपके मोबाइल फोन में कोई भी डेटा डिलीट नहीं होगा। डेटा आपके मोबाइल फोन में तब डिलीट होता है जब आप अपने मोबाइल फोन को फॉर्मेट लगाते हैं, अदरवाइज रिस्टार्ट या रिबूट मारने से आपके मोबाइल फोन में कोई भी डेटा डिलीट नहीं होगा। तो जैसे ही आप रिस्टार्ट या रिबूट मारने के बाद आपका फोन ओपन होकर जाएगा। ओपन होने के बाद आपको पांच से छह मिनट का वेट करना है। ठीक पांच से छह मिनट के अंदर अंदर रिस्टार्ट करने के बाद आपके मोबाइल फोन के डिस्प्ले पर कलर लाइनिंग का इशू ऑटोमेटिक से रिमूव होना लग जाएगा। ये थी छोटी सी इन्फॉर्मेशन। वीडियो अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank.